नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। राहुल गांधी को एक नेता के तौर पर इस देश की जनता ने कभी पसंद नहीं किया। इसके बाद भी मौका परस्त राहुल गांधी हर जगह भारत को लेकर अपने विचार प्रस्तुत करने पहुंच जाते हैं और जहां भी जाते हैं भारत के विरोध में बातें करते हैं, भारत की आलोचना करते हैं। इन दिनों फिर से राहुल गांधी अचानक देश विरोधी लेक्चर देने लंदन पहुंचे हैं। पर बड़ी बात यह है कि अब तक कांग्रेस, ओवरसीज कांग्रेस या cambridgeuniversity या खुद राहुल गांधी की तरफ से कोई पोस्ट, कोई बयान सामने नहीं आया है। किसी भी चैनल में कोई कवरेज नहीं है, कोई कार्यक्रम नहीं, कोई वीडियो नहीं। ऐसे में अब ये सवाल उठना लाजमी है कि आखिर राहुल गांधी विदेश में क्या कर रहे हैं, किससे गुप्त मीटिंग कर रहे हैं। तो विदेश पहुंचते ही अंडरग्राउंड हुए राहुल गांधी पर ही आज बड़ा खुलासा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राहुल गांधी जब जब विदेश गए हैं उनकी तस्वीरें, फोटोज, वीडियो कुछ ना कुछ आती रहती हैं, पर इस बार अभी तक राहुल गांधी की कोई तस्वीर ना ही कोई जानकारी क्यों नहीं सामने आई?
क्योंकि ये डरे हुए व्यक्ति हैं। दो तीन बार से जिस तरीके से विवाद सामने आ रहे थे उससे कांग्रेस के लोगों को लगने लगा राहुल गांधी की मीटिंग में जितने लोग होंगे वो सब कौन लोग होंगे जिनका लगभग एंटी इंडिया एजेंडा सामने आ चुका है, वही लोग ऑर्गेनाइज करते हैं। नहीं तो कैम्ब्रिज में राहुल गांधी ने ऐसा कौन सा झंडा गाड़ दिया है जिसके लिए इसको, इनको स्पेशल लेक्चर के लिए बुलाया जाए। और उससे भी बड़ी बात है, अभी एक सवाल और उठ रहा है, जो कैम्ब्रिज की बात तो हम लोग कर लेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो व्यक्ति ऐसे समय में जबकि एक स्टेट में, राज्य में उनकी सरकार गिरने वाली है, वो कहीं भी होता दुनिया में तो दौड़ कर चला आता इस संकट की घड़ी में अपने स्टेट गवर्नमेंट को बचाने के लिए। लेकिन नहीं, ये तो वही बात हो गई कि रोम जल रहा है, नीरो बांसुरी बजा रहा है। जिस व्यक्ति के ऊपर इतना भरोसा नहीं किया जा सकता कि वो अपने पार्टी को, अपने पार्टी की एक राज्य की सरकार को बचाने के लिए यूके से हिंदुस्तान राताराती ना आए, वो अगर देश में संकट आए और ये विदेश दौरे पर हो या फिर रात में सोया हुआ हो और राहुल गांधी को कोई फोन आए, मैसेज आए कि देखो पाकिस्तान ने हिंदुस्तान पर हमला कर दिया, तब भी ये सोया रहेगा। तो ये ऐसे अगंभीर व्यक्ति को देश की जिम्मेदारी नहीं सौंपी जा सकती जो अपनी पार्टी नहीं बचा सकता, अपना घर नहीं बचा सकता, वो देश क्या बचा पाएगा। और दूसरा सवाल ये भी उठता है कि क्या राहुल गांधी के लिए हिमाचल में सरकार बचाने से ज्यादा बड़ी प्रायोरिटी है वो यूके के उन लोगों के साथ मीटिंग करना, क्योंकि हो सकता है राहुल गांधी के दिमाग में जो चलता है, अब तक जो चलता रहा है, उससे तो यही लगता है कि राहुल गांधी ये चाहता है कि वो केंद्र में सत्ता में आए, राज्य में किसकी सरकार है, कैसे सरकार बन रही है, कैसे सरकार गिर रही है, इसकी बड़ी जिम्मेदारी वो लेना नहीं चाहता। इसीलिए अगर केंद्र में सत्ता में आना है तो केंद्र के खिलाफ कहीं ना कहीं बड़ी कॉन्स्पिरेसी करनी पड़ेगी और एक बड़ा आधार बनाना पड़ेगा जिसमें राहुल गांधी को चाहिए क्या, पाकिस्तान जैसे देशों का सहयोग, जो हिंदुस्तान के मुसलमानों को डायरेक्टली इनडायरेक्टली जैसे भी जिस तरीके से हो सके ये मैसेज दे कि लोकसभा के चुनाव में क्षेत्रीय पार्टियों को वोट मत दो।
जी जी।
जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ क्षेत्रीय पार्टियां चुनाव लड़ रही है, चाहे mamata banerjee हो या फिर जिन राज्यों में congress का उनके साथ गठबंधन नहीं हो, मायावती ही सही, या किसी स्टेट में जहां पर क्षेत्रीय पार्टी congress को भी चैलेंज कर रही है, भाजपा भाजपा को भी चैलेंज कर रही है, वहां उसके खिलाफ केवल congress को वोट दो। इसके लिए तो अरब से संदेशा आएगा, जैसे congress किया करता था अपने सरकार के समय में, जब congress का जलवा जलाल था तो उस समय ये फतवे जारी करवाए जाते थे मस्जिदों से कि भाई कोई भी मुसलमान congress के अलावा किसी को वोट नहीं देगा। कोई क्षेत्रीय पार्टी उस समय उभर नहीं पाई थी, किसी भी क्षेत्रीय पार्टी के पास मुसलमानों का वोट नहीं था। ये जो मुसलमानों का वोट छिटका है, चाहे राजद में जाए, ममता के साथ जाए, केजरीवाल के साथ जाए या सपा के साथ जाए, तभी छिटका, जबकि congress अवसान की स्थिति में आ गई। इतना पावर नहीं रहा कि congress उन मौलानाओं को हैंडल कर सके। अब राहुल गांधी की ये प्रायोरिटी हो सकती है, क्योंकि पिछली बार भी जो राहुल गांधी गए थे ऐसे ही कॉन्स्पिरेसी में पाए गए थे, और जो लगातार यूरोप विजिट पर, यूके विजिट पर या अमेरिका के विजिट पर, हर विजिट के बाद राहुल गांधी के जो विवाद पैदा हुए, वजह वो हो सकती है जिसके कारण इस बार कांग्रेसियों ने छिपाया, छिपा के रखा कि राहुल गांधी जाएगा वही कॉन्स्पिरेसी करेगा, वही बातें बोलेगा, तो उन बातों को बाहर आने ही ना दो। भारतीय जनता पार्टी को जानकारी कैसे होगी, देश के लोगों को पता कैसे होगा कि वहां जाके कर क्या रहा था। और यही वजह है कि congress ने अब तक छिपा कर रखा है। पहले अनाउंस कर दिया, दो लेक्चर है कैम्ब्रिज में, अकस्मात राहुल गांधी जा रहे हैं यूके, लेकिन ये नहीं बताया इस बार कि कौन से मुद्दे पर, टॉपिक पर वो बात करने के लिए वहां जा रहे हैं। ये नहीं बताया कि वहां पर जो मुद्दा होगा उसमें राहुल गांधी का स्टैंड क्या हो सकता है।
लेकिन एक चीज आपसे समझना चाहेंगे, अगर कांग्रेस पार्टी ने छुपा लिया, राहुल गांधी ने छुपा लिया तो बात समझ में आती है, क्योंकि राहुल गांधी जब भी जाते हैं देश विरोधी बयान देते हैं, यहाँ पे राजनीति गर्मा जाती है। लेकिन हर बार देखा गया है किस टॉपिक पे राहुल गांधी को बोलना है, कैम्ब्रिज university की तरफ से बाकायदा लंबा चौड़ा पोस्ट सामने आता है। इस बार तो वहां से भी कोई पोस्ट नहीं आया। क्या ये वाकई में कैम्ब्रिज university में लेक्चर देने गए हैं या कुछ और रीजन है?
देखिए, कैम्ब्रिज में भी जो लेक्चर देने जाएंगे या फिर पिछले दिनों जो हुआ उसमें क्या हुआ था, पिछली बार कैम्ब्रिज में गए और वहां पर वो पकड़े किसके साथ गए? कमल मुनीर के साथ। उनके पीछे वो खड़ा था, विवाद पैदा हुआ कि ये है कौन कमल मुनीर, कैम्ब्रिज में ही है, वो प्रोफेसर है वहां पर, वो प्रो वाइस चांसलर भी है और कई कमेटियों में भी है, लीगल कमेटी में भी है वो वहां के, वो ऑर्गेनाइजर था। लेकिन है कौन कमल मुनीर? कमल मुनीर के बारे में जब जानकारी आई कि राहुल गांधी के पीछे खड़ा व्यक्ति है कौन, उसके बारे में उसका प्रोफाइल निकाला गया, पता चला है तो कैम्ब्रिज का प्रोफेसर लेकिन पाकिस्तानी मूल का है। और पाकिस्तानी मूल का होना एक अलग बात है, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए कश्मीर के मुद्दे पर कई बार भारत के खिलाफ लिख चुका है।
कईयों ने उसे आईएसआई एजेंट भी बता दिया।
बिल्कुल, कईयों ने बताया कि ये सब तो असेट है, ये लोग वहां पर काम करता है। तो इसीलिए बार-बार जो ऑर्गेनाइज करने वाले लोग हैं कैम्ब्रिज में राहुल गांधी के लिए लेक्चर, वो सब तो एंटी इंडियन है। तो उनके साथ जो बैठक हो रही होगी, इस बार कहा गया कि ये गुप्त रखना चाहिए, हमारे university का मामला है, हमने स्पेशल गेस्ट बुलाया है, इसको समय पर बाहर निकालेंगे। ये भी हो सकता है कि आगे उसमें काट छाट के कुछ चीजें लाई जाए बाहर, ये बताना तो पड़ेगा, लेकिन बताया जब जाएगा तो उसको एडिट करके लाया जाए, राहुल गांधी को समझाया जाए देखो अभी चुनाव होने वाला है।
लेकिन देश जो है वो चुनाव के मुहाने पे खड़ा है, अभी कुछ ही दिनों के बाद तारीखों का ऐलान हो जाएगा। ऐसे ऐन वक्त में राहुल गांधी का विदेश में जाकर अंडरग्राउंड होना, ये भी तो सवाल खड़े कर रहा है।
बिल्कुल सवाल खड़ा कर रहा है। और उस सवाल में सबसे बड़ी बात तो यही है कि ये चुनाव के समय में अगर आप बाहर जाते हैं और उसमें भी ब्रिटेन जाते हैं, और यूरोप और ब्रिटेन और अमेरिका, ये तीन जगह पर जो आपकी यात्राएं हुई है, वो हर यात्रा में आपके ऊपर सवाल उठे हैं। आप अमेरिका गए, वहां पर आपने कहा डेमोक्रेसी खतरे में है, हिंदुस्तान के डेमोक्रेसी को बचाने के लिए डेमोक्रेसी के डिफेंडर यूरोप अमेरिका को अब सामने आना पड़ेगा, यहां मुसलमानों के अधिकारों को कुचला जा रहा है, विवाद पैदा हुआ, हंगामा हुआ, लेकिन चुनाव दूर था। और उस समय आपने जब अमेरिका का दौरा किया तो उस समय कुछ दिन तक अमेरिका में एक दो प्रोग्राम किए, फिर लापता हो गए।
एक बीच में फोटो आया और वो फोटो था लंदन के रेस्टोरेंट का, जहां पर एक लड़की के साथ आप पकड़े गए, कैप पहन के घूम रहे थे, सीसीटीवी कैमरे से बचने के लिए कोशिश कर रहे थे, लेकिन आप आइसक्रीम खिला रहे थे, खाना खिला रहे थे उस लड़की का के साथ बैठ के, वो सारे फुटेज सामने आ गया और उसके बाद फजीहत आपकी हुई। आपसे सवाल किया गया, क्यों छुपाते हो, गर्लफ्रेंड है, वाइफ है, इसको बताओ। उसके अलावा जब यूरोप विजिट पे गए तो किसके साथ मिले? पहला फोटो आया फैबियो मैसिमो के साथ। ये फैबियो मैसिमो है कौन? जो कि एक लेफ्टिस्ट सांसद है और वो भी इटली का लेफ्टिस्ट पार्टी के नेताओं में से एक माना जाता है, जिसने भारत के ऊपर सवाल पर सवाल खड़ा किया। वो वही व्यक्ति जो यूरोपीय संसद में रेजोल्यूशन लेकर आता है कि भारत में कश्मीर के अंदर मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है, मणिपुर में क्रिश्चियनों के साथ अत्याचार हो रहा है, उसके ऊपर अत्याचार हो रहा है, क्योंकि वो जानता है कि कुकी क्रिश्चियन है। ये जो रेजोल्यूशन लेकर आता है वो राहुल गांधी के साथ दिखता है। फैबियो मसीनो, मैसिमो के अलावा वहां पर एक परवेज इकबाल से मुलाकात होती है। ये परवेज इकबाल कौन है? इसको कहा जा रहा है कि यूरोप में ये आईएसआई का असेट है, जिसका प्रोफाइल देखने से पता चलता है कि वो खालिस्तानी, जो खालिस्तानी आतंकी है, एसएफजे सिख फॉर जस्टिस, ये सिख फॉर जस्टिस के कोऑर्डिनेटर अवतार सिंह संधू के साथ उसका फोटो वीडियो है। वो वहां पर जाकर पाकिस्तान के इशारे पर खालिस्तानी आतंकियों को हिंदुस्तान भेजता है। तो ये सारा का सारा नेक्सस जि, जिन लोगों का है,
और एक आखिरी सवाल भी मेरा आपसे है, जॉर्ज सोरोस भी लंदन में ही रहते हैं, तो क्या ये भी संयोग माना जाए?
बिल्कुल, और ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जॉर्ज सोरोस तो पहले से ही sonia gandhi से नजदीकी संबंध वाला है। जॉर्ज सोरोस का open society NGO, George Soros जब म्यांमार में लोकतंत्र के नाम पर सत्ता बदलवा रहा था, उस कमेटी में sonia gandhi भी थी, और sonia gandhi से पहले से जान पहचान, उनके साथ मिलकर म्यांमार में सत्ता बदलवाए। सत्ता बदलने के बाद म्यांमार के रास्ते चीन का ये जो पूरा ड्रग का मार्केट है, ये ड्रग्स का मार्केट वहां पर बनाया, भारत में लाया, और उसके बाद चाइनीज जो चीन के साथ तो ऐसे भी राहुल गांधी sonia gandhi की जितनी भी डील है वो सबको पता है कि कैसे एमओयू साइन किया गया था। तो ये सारे के सारे जो गैंगस्टर हैं जो भारत को कमजोर करना चाहते हैं, और राहुल गांधी ऐसे कंफ्यूज और कमजोर व्यक्ति को पीएम के तौर पर देखना चाहते हैं ताकि वो भारत को कमजोर बनाए रखें, अमेरिका यूरोप जैसे देश है जो भारत के ऊपर हावी रहे और इसका इस्तेमाल करता रहे। अब राहुल गांधी इन्हीं सब कॉन्स्पिरेसी और सैकड़ों करोड़ रुपया लाने के लिए ये डील करने के लिए जाता है विदेश, और इसी यात्रा में इस बार कहीं फिर से गलत बातें न बोल दे, डेमोक्रेसी की बात, इसीलिए इस बात को छिपाया जा रहा है। लेकिन मीटिंग और पहले के जो फोटो वीडियो है उसने इतना एक्सपोज कर दिया है कि अब राहुल गांधी ये जो लंदन के अंदर कॉन्स्पिरेसी करता है उससे एक एक साजिश से हिंदुस्तान के लोग वाकिफ हो चुके हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो कांग्रेस पार्टी ने अचानक अपनी न्याय यात्रा एक मार्च तक रोक दी। राहुल गांधी अचानक देश विरोधी लेक्चर देने लंदन पहुंच गए। खबरों के मुताबिक राहुल गांधी 27 और 28 फरवरी को इंग्लैंड के कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में दो लेक्चर देने पहुंचे थे, पर अब तक उसकी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। और असलियत यह है कि लेक्चर तो बहाना है और उसकी आड़ में गुप्त मीटिंग करनी है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।